Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया end to end A I M L based project लेके आया हूँ। और जैसा आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, ये project है SQL क्वेरी जनरेटर। ये project आपका जो है लार्ज लैंग्वेज मॉडल या फिर LLM या फिर generative AI टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। और हमेशा की तरह इस वीडियो में भी हम इस project के सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, इस project का इंट्रोडक्शन, इस project का source code, इस project का डेमो और बाकी सारी डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। उसके अलावा अगर आपको ये project अपनी किसी भी रिक्वायरमेंट जैसे कि कॉलेज असाइनमेंट या फिर कॉलेज का फाइनल ईयर प्रोजेक्ट सबमिशन है, या फिर जो है आप किसी पर्सनल लर्निंग के लिए इसको यूज़ करना चाहते हैं या प्रोफेशनल लर्निंग के लिए इसको यूज़ करना चाहते हैं, तो मेरा नंबर आप ये आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है, आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं और मैं आपको इस project का source code प्रोवाइड कर सकता हूँ और even I can help you in the setup of this project on your machine as well. Okay, so चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम इस project के ब्रीफ इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। ये project एक्चुअली है क्या, क्या काम करता है और इससे हमें क्या हेल्प हो सकती है। ये project जैसा आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, एक SQL क्वेरी जनरेटर project है। ये project जो generative AI टेक्नोलॉजी का यूज करता है। इस project में बेसिकली होता क्या है कि आप अपने किसी पर्टिकुलर डेटाबेस के बारे में नॉर्मल ह्यूमन लैंग्वेज में कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं और ये project या फिर ये प्रोडक्ट या फिर ये सॉल्यूशन आपकी हेल्प कर सकता है बेस्ड ऑन योर क्वेश्चन। ये आपके लिए ऑटोमेटिक SQL क्वेरी जनरेट करके दे सकता है। ठीक है, जैसे अभी एक एग्जांपल के लिए आप मेरी स्क्रीन देख ही पा रहे होंगे। जैसे मान लो मैंने एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा था, how many total customers present, और बस यहाँ पे कोई कंडीशन ये है कि आपका क्वेश्चन आपके डेटाबेस के रेलेवेंट होना चाहिए। अगर इरेलेवेंट होगा तो ये आपको गलत रिजल्ट्स भी दे सकता है। सो, आपको जो है आपका क्वेश्चन रेलेवेंट होना चाहिए आपके डेटाबेस के अकॉर्डिंग और आपके लिए ये बहुत सही क्वेरी जनरेट करके दे सकता है। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने एक क्वेश्चन पूछा था how many total customers present, और उसके बाद जो है इसने बहुत करेक्ट क्वेरी जनरेट करी है, select this and count customer ID as total customer from e commerce dot customers as C. तो मैं ये सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करूंगा और इसको SQL क्वेरी का रिजल्ट आया था ये। मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखाऊंगा कि डेटाबेस कहाँ है, कौन कौन सी टेबल है, हमने क्या क्वेश्चन पूछा तो क्या क्वेरी जनरेट हुई, वो सारी चीज़ों के बारे में हम इसके बारे में बात करेंगे। ये अभी हमारा हो गया ब्रीफ इंट्रोडक्शन project का। अब हम आगे बात करते हैं project के डेमो के बारे में। डेमो करने से पहले मैं आपको एक ब्रीफ बैकग्राउंड दे देता हूँ कि जैसा मैंने आपको बताया कि ये project जो है आपके डेटाबेस के अकॉर्डिंग, मतलब आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपके डेटाबेस से क्वेरी जनरेट करके दे सकता है ऑटोमेटिकली। सो, जैसे उससे पहले मैं आपको एक डेटाबेस का ओवरव्यू दे देता हूँ। ये मेरा डेटाबेस है, ये मेरा स्कीमा है। इसमें मैंने जो है अभी के लिए तीन टेबल्स क्रिएट करी हैं, एक कस्टमर्स टेबल है, एक ऑर्डर्स टेबल है और एक पेमेंट्स टेबल है। सो, अगर मैं कस्टमर्स टेबल की बात करूँ तो इसमें बेसिकली जल्दी से बता देता हूँ, ज़्यादा कुछ है नहीं। एक बेसिक जैसे किसी कस्टमर की डिटेल्स हैं, कस्टमर की आईडी, कस्टमर का नेम, उसकी ईमेल, उसका एड्रेस और उसकी डेट ऑफ बर्थ, ये कस्टमर की कुछ डिटेल्स हैं, ठीक है। ऐसे ही दूसरी टेबल है ऑर्डर्स। ऑर्डर्स टेबल्स के बारे में मैं बता देता हूँ। ये ऑर्डर्स के अंदर वो डिटेल्स हैं, मान लीजिए आप ऐसा सिनेरियो अज्यूम कर लीजिए कि कस्टमर ने कुछ ऑर्डर्स प्लेस कर रखे हैं, उन ऑर्डर की डिटेल्स हैं, जैसे ऑर्डर का नंबर, ऑर्डर की डेट और कस्टमर आईडी यानी कि किस कस्टमर ने वो ऑर्डर प्लेस किया था, शिपिंग डेट मतलब वो आ, किस डेट को शिप हुआ था, स्टेटस एंड ब्ला ब्ला और डिफरेंट थिंग्स, उस ऑर्डर का अभी करंट क्या स्टेटस है, ठीक है। और एक तीसरी टेबल है यहाँ पे पेमेंट्स की। पेमेंट्स की मतलब कि आ, उस कस्टमर पेमेंट्स की डिटेल्स हैं, बेसिकली पेमेंट की आईडी, कस्टमर की ID, payment amount, order number और किस पेमेंट मेथड से किया था, क्रेडिट कार्ड से, पेपैल से, डेबिट कार्ड से, चेक से या किससे। सो, आप इस पूरे कॉन्टेक्स्ट को एक ई कॉमर्स रिलेटेड प्रोजेक्ट का कॉन्टेक्स्ट या वैसा डेटाबेस का कॉन्टेक्स्ट समझ सकते हैं कि भाई हमारे पास कुछ टेबल्स हैं जिसमें कस्टमर्स की, कस्टमर के ऑर्डर्स की और उसकी पेमेंट्स की डिटेल्स पड़ी हैं। यहाँ पे और और आप टेबल चाहें तो वो टेबल्स भी जो है आप क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारी जो हो गई, हमारी जो डेटाबेस की बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन हो गई। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अब मान लो मैं कोई भी एक नॉर्मल ह्यूमन लैंग्वेज में आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में, इस प्रोजेक्ट से क्वेश्चन करता हूँ तो ये मेरे लिए उस डेटाबेस के अकॉर्डिंग जो मैंने अभी आपको दिखाया है, ये मेरे लिए ऑटोमेटिकली क्वेरी जनरेट करके दे देगा। एक एग्जांपल ऑलरेडी आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, जैसे कि मान लो मैंने यहाँ पे पूछा था how many total customers present, तो इसकी लॉजिकल क्वेरी यही बनती है कि you need to find how many customers are there, और इसने ये वाली क्वेरी जनरेट करी थी और इस क्वेरी का रिजल्ट भी ये आया था। तो मैं अगर आपको ये सेम क्वेरी इस एग्जैक्टली यहाँ पे रन करके दिखाता हूँ तो ये मैं आपको दिखा दूंगा कि ये करेक्ट क्वेरी है और करेक्ट रिजल्ट्स भी है। तो जैसे मैं अगर आपको दिखाऊं, यहाँ पे इसने कस्टमर्स टेबल में इसने कस्टमर टेबल के ऊपर इसने ये क्वेरी रन करी है और इसने क्वेरी का रिजल्ट दिया टेन, और सेम यहाँ पे हमारे यहाँ पे भी जैसे आप देख पा रहे हैं SQL query execution result ten. So basically ना सिर्फ ये क्वेरी जनरेट करता है बट उस क्वेरी को एग्जीक्यूट करके जो रिजल्ट आता है वो भी यहाँ पे शो करता है, ठीक है। और यहाँ पे नीचे मैंने एक सेक्शन बनाया हिस्ट्री का। सो बेसिकली एक पर्टिकुलर सेक्शन में जो जो आप क्वेरी जनरेट करोगे वो नीचे हिस्ट्री में अपेंड होती जाएंगी, ठीक है। चलिए अब डेमो करते हैं। डेमो में एक क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी कर रखा है। अब मैं कोई दूसरा ये एक क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन किसी एक सिंगल टेबल के ऊपर रन हुआ था, यानी कि कस्टमर्स टेबल के ऊपर रन हुआ था। अब मैं आपको जो है ये एक दूसरा क्वेश्चन रन करके दिखाता हूँ। Get the order number for the order whose status is processing. So basically मैं क्या चाह रहा हूँ कि वो ऑर्डर नंबर चाहिए मुझे जिनका ऑर्डर स्टेटस अभी भी प्रोसेसिंग ही है। सो अगेन ये एक सिंगल टेबल का क्वेश्चन है जो कि इस टेबल से आंसर होगा, ऑर्डर्स टेबल से। सो यहाँ से मुझे वो ऑर्डर नंबर निकालने हैं जिनका स्टेटस अभी प्रोसेसिंग है, ठीक है। तो मैं ये क्वेश्चन करूंगा, ये अगेन एक सिंगल टेबल के ऊपर है, फिर हम टू टेबल की क्वेरी के से रिलेटेड क्वेश्चन देंगे और टू टेबल से रिलेटेड क्वेरी जनरेट करेंगे, देन थ्री टेबल से रिलेटेड क्वेश्चन देंगे और अकॉर्डिंगली हम ये हमारे लिए क्वेरी जनरेट करेगा। तो जैसे मैं आपको ये यहाँ पे क्वेरी जनरेट करके दिखाता हूँ। यहाँ से जैसे आप जनरेट SQL क्वेरी करोगे, यहाँ पे जो है प्रोसेसिंग में डिटेल्स आ जाती हैं। नाउ अब ये जो है based on the configuration of your machine, ये प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे क्वेरी जनरेट करने में टाइम ले सकता है, आ, क्योंकि ये बैकग्राउंड में एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल का यूज करता है जो कि अराउंड पाँच छः जी बी का है, और आपकी मशीन या आपका प्रोसेसर या आपकी रैम कितनी पावरफुल है और अभी करंटली कितने रिसोर्सेज, जैसे कि कितनी रैम और कितना प्रोसेसर अवेलेबल है, based on all these factors ये यहाँ पे टाइम लेता है। ठीक है, तो जब तक कि ये जनरेट हो रहा है, we can wait for it. Okay, तो जैसे आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, मैंने ये वाला क्वेश्चन पूछा था, अब इसने मेरे लिए क्वेरी जनरेट कर दी है, get the order number for the orders whose status is processing. So basically मैं वो ऑर्डर्स निकालना चाह रहा था जिनका स्टेटस अभी प्रोसेसिंग है। तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे, मैंने ये वाली, इसने ये वाली क्वेरी जनरेट करी है और ये वाला इसने एग्जीक्यूशन रिजल्ट दिया। मैं अगर इसको डेटाबेस पे भी एक्चुअल में रन करके देखता हूँ ना, तो ये मेरे को जस्ट टू टेस्ट की इसने करेक्ट क्वेरी दी है कि नहीं। सो, जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो ये मुझे सही ऑर्डर नंबर दे रहा है। और just to be more sure, O dot if I say status, मैं एक बार स्टेटस भी चेक कर लेता हूँ। ठीक है, um, तो जैसे आप देखोगे यहाँ पे ऑर्डर नंबर और स्टेटस, और इन तीन ऑर्डर 1003, 1010 और 1010, ये तीन का uh, और अभी जो है प्रोसेसिंग है। सो बेसिकली ये तीनों ऑर्डर मेरे प्रोसेसिंग में है। सो ये वाली मेरी क्वेरी इसने सही करेक्ट जनरेट करी है। ये क्वेरी इस टेबल ऑर्डर्स टेबल के अगेंस्ट थी, इसमें हम एक ही टेबल टारगेट टेबल थी, बेसिकली एक ही टेबल से हमारा काम चल रहा था। अब मैं एक ऐसा क्वेश्चन देता हूँ कि जिसमें दो क्वेरी यानी कि दो टेबल्स इन्वॉल्व होंगी। सो जैसे कि मान लो मैं अगर ये वाला क्वेश्चन देता हूँ, मैं इसको पूछता हूँ कि भाई आ, यहाँ पे अगर हम जाते हैं और यहाँ पे मैं get the name of customer, basically मैं कस्टमर टेबल में भी जा रहा हूँ, and order status for those orders which are still in processing status. ठीक है, सो बेसिकली मैं इसको बोल रहा हूँ कि मुझे वो कस्टमर नेम और उनके ऑर्डर का स्टेटस दो जिनके ऑर्डर अभी भी प्रोसेसिंग स्टेटस में। सो बेसिकली इसमें दो टेबल यूज होंगी, एक आपकी कस्टमर, एक होगी आपकी ऑर्डर्स टेबल। इसके लिए मैं क्वेरी जनरेट करके देखता हूँ और लेट्स सी कि ये कैसी क्वेरी जनरेट करता है। सो आइडिया यहाँ पे ये है कि सिंगल टेबल की क्वेरी रिलेटिवली ज़्यादा ईजी होती है या सिंपल क्वेरी हो सकती है, बट जैसे जैसे हम मल्टीपल टेबल्स को इन्वॉल्व करेंगे तो आ, हमारी क्वेरी जो कॉम्प्लेक्स होती जाती है and we want to test कि वो उतनी इनफ कॉम्प्लेक्स क्वेरी जनरेट कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा। सो, मैं अगर इसको यहाँ पे जनरेट SQL क्वेरी करता हूँ तो मैं ये मेरे लिए क्वेरी जनरेट करने लग जाएगा। उससे पहले मैं एक चीज़ और आपको दिखाना चाह रहा था कि जैसे जो जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ हिस्ट्री सेक्शन में जो जो आप क्वेश्चन पूछते जाएंगे वो नीचे अपेंड होते जाएंगे। तो ये मेरा पहला क्वेश्चन था, उसके रिस्पेक्ट की क्वेरी और उसका रिजल्ट। ये मेरा दूसरा क्वेश्चन था, उसके रिस्पेक्ट की क्वेरी और उसका रिजल्ट। सो एक पर्टिकुलर सेशन में जो जो आप पूछेंगे वो यहाँ नीचे हिस्ट्री मेंटेन हो रही है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे जनरेट SQL क्वेरी किया तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे स्पिनर आ गया और it is saying generate SQL query. एक चीज और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जैसे ही मैं इसको हिट करता हूँ तो बेसिकली मेरा जो LLM जो है, Large Language Model है, वो मेमोरी में लोड होता है और CPU starts working on it. So आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मेरा सीपीयू यूजेज हंड्रेड परसेंट चला गया। सो दैट्स वाई मैं ये आपको ये उस टाइम पे ये बोल रहा था कि अगर आपकी मशीन जितनी ज़्यादा पावरफुल होगी उतना अच्छे से ये जो है प्रोजेक्ट अच्छे से काम करेगा, उतना एफिशिएंटली और उतना ही जल्दी आपके लिए क्वेरी जनरेट कर सकता है। So let's see, let us wait for generating this query. Okay, तो ये मेरी जो क्वेरी थी, uh, ये मेरा जो एक्चुअल क्वेश्चन था उस क्वेश्चन के लिए इसने क्वेरी जनरेट कर दी है। दिस इज द क्वेरी और ये उसने रिजल्ट दिया है। तो मैं अगर इसको एक बार रन करके देखता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था ये क्वेरी दो टेबल्स को टारगेट कर रही थी और अगर मैं आपको रन करके दिखाता हूँ तो लेट्स सी कि ये मुझे क्या रिजल्ट दे रहा है एंड जस्ट टू वैलिडेट कि ये हमें करेक्ट रिजल्ट दे रहा है कि नहीं। जी हाँ, बिल्कुल करेक्ट रिजल्ट दे रहा है। तो ये मुझे उन यूजर्स के नाम दे देता है और उन ऑर्डर के स्टेटस दे देता है जिनके ऑर्डर जो है अभी प्रोसेसिंग में ही है, ठीक है। मैं आपको एक और जो तीसरी बेसिकली एक और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स क्वेरी आपको जनरेट करके दिखाता हूँ जिसमें कि हम तीन टेबल्स का यूज़ कर रहे होंगे, बेसिकली जो तीन टेबल्स को टारगेट करेगी। तो बेसिकली लेट से मैं आपको एक और ये यहाँ पे इसको क्वेश्चन देता हूँ, वो क्वेश्चन है ये, गेट द ऑर्डर स्टेटस जो कि हमें ऑर्डर टेबल से मिलेगा, पेमेंट अमाउंट जो हमें पेमेंट टेबल से मिलेगी, and payment method for the customer Alice Johnson. So basically मैं order status, payment amount, payment method Alice Johnson customer के लिए गेट uh, करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं अगर इस पे यहाँ पे जनरेट SQL क्वेरी करता हूँ, again it may take some time and we can wait till the time the query is generated. Okay, तो आप जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो मैंने क्वेश्चन दिया था इसके लिए भी इसने क्वेरी जनरेट कर दी है और ये वाली क्वेरी है और इसका इसने रिजल्ट भी दिया है, ठीक है। मैं अगर इसको रन करके दिखाऊं तो मुझे ये सेम ही रिजल्ट आएगा and this is a correct query. तो मैं जैसे यहाँ पे अगर रन करके दिखाता हूँ आपको, तो जैसे ये मुझे दिखा रहा है कि एलिस जॉनसन नाम का जो यूज़र है, मुझे उसके ऑर्डर का स्टेटस, पेमेंट अमाउंट और पेमेंट मेथड जानना था। तो मैंने इसको ये वाला क्वेश्चन दिया था, get the order status, payment amount and payment method for the customer this. ठीक है, और इसने मुझे जो है बिल्कुल करेक्ट क्वेरी जनरेट करके दी है, एंड एग्जीक्यूशन का रिजल्ट भी जो है बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। सो ये हमारा हो गया एक्चुअली अभी डेमो की बात। तो मैंने यहाँ पे जो है थ्री डिफरेंट लेवल्स की क्वेरी जनरेट करी है। सिंगल टेबल की क्वेरी जो कि क्वाइट सिंपल है, सिंगल लेवल पे सिंगल टेबल पे ही थोड़ी सी ट्वीक वाली या थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स क्वेरी, फिर दो टेबल वाली और फिर तीन टेबल वाली। ओके, तो अब हम बात करते हैं कोड के बारे में। हम बेसिकली अब हम यहाँ पे कोड के बारे में बात करेंगे कि एक्चुअली ये कोड कैसे लिखा गया और कैसे काम करता है। तो मैं वन बाय वन, ये मेरा प्रोजेक्ट है, यहाँ पे वन बाय वन इन सारी चीज़ों के बारे में बात करूँगा। तो ये मेरा जो है बेसिकली जो ये मेरा डेटाबेस है, यहाँ पे जो अ, जो भी मेरी SQL जो मैंने यहाँ पे माई SQL में इंपोर्ट कर रखा है वो फाइल की फॉर्म में वहाँ पे है। ठीक है, तो इसको अभी के लिए अ, और मॉडल्स के अंदर मेरा जो जी जी यू एफ वाला SQLCoder जो ओपन सोर्स मॉडल है वो वाला है। सो बेसिकली ये क्या है कि SQLCoder एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल है जो कि स्पेसिफिकली इसी टास्क के लिए डिजाइंड है कि आप natural language के बेस पे क्वेरी जनरेट कर पाएँ। और इसका जो इसका भी जो है आप, मैंने क्वांटाइज्ड वर्जन यूज किया है क्योंकि लोकल कमोडिटी हार्डवेयर यानी कि लोकल लैपटॉप या नॉर्मल मशीन के ऊपर जो है आपके जो आपके जो ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल है ये बहुत हैवी होते हैं और उनको रन करने के लिए आपको इनके क्वांटाइज्ड वर्जन यूज करने होते हैं। So dot G G U F is your is is quantized version of this model. Okay, so अब हम वन बाय वन फाइल्स के बारे में बात करते हैं। डॉट ई एन वी यहाँ पे जो कुछ वेरिएबल्स हैं और उनकी वैल्यूज डिफाइंड है जो जो हमने यहाँ पे डिफाइन कर रखे हैं कि डीबी का नेम क्या है, root, user name, password and blah blah different things, model मेरा कहाँ पे रखा है, टेम्परेचर एंड बाकी की जो डिटेल्स जो हमारे कोड में यूज हो रही वो यहाँ पे होगा। ओके, उसके बाद जो है ऐप डॉट पी वाई, ये इसके ऊपर हम बाद में आएँगे। उसके बाद उससे पहले हम इसको कवर कर लेते हैं। कॉन्फिग, कॉन्फिग एक हेल्पर फाइल है जो कि बेसिकली आपका आ, जैसे ही आप जो बेसिकली वैल्यूज रीड करते हो डॉट ई एन वी फाइल से और उनके वेरिएबल्स की, सो वो कॉन्फिग फाइल के थ्रू होता है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे क्लास कॉन्फिग, जैसे आप देखेंगे O S dot get E N V, यहाँ से डी बी की कनेक्शन स्ट्रिंग क्या है भाई, मॉडल का पाथ क्या है, टेम्परेचर की क्या वैल्यू है, मैक्स टोकन्स कितने होने चाहिए, टोक पी की वैल्यू क्या है, नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट्स की वैल्यू क्या है, और टेबल नेम की, वो सारे जो डॉट ई एन वी फाइल में हम इस फाइल के थ्रू रीड कर रहे हैं। ठीक है, और कहाँ पे रीड कर रहे हैं हम, यहाँ पे रीड करते हैं। सो ये हमारी क्वेरी जनरेटर, ये वाली फाइल जो हमारी इंपॉर्टेंट फाइल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइल है एक्चुअली, यही मेन फाइल है।
अब इसमें यहाँ पे शुरू में हमने सारी चीज़ें इंपोर्ट कर रखी हैं। इसमें मैं आपको बता देता हूँ, हमने langchain का, langchain एक फ्रेमवर्क है, उसका हमने यूज़ किया है लार्ज लैंग्वेज मॉडल से इंटरेक्ट करने के लिए और बाकी की चीज़ें करने के लिए, डेटाबेस से इंटरेक्ट करने के लिए langchain एक आपका फ्रेमवर्क है, उसका हमने यूज़ किया। सो यहाँ पे सबसे पहले मैंने जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज थी या डिपेंडेंसी थी उनको जस्ट इंपोर्ट किया है। उसके बाद यहाँ पे SQL query generator class को क्रिएट किया है और क्लास के अंदर ये उसका कंस्ट्रक्टर है और कंस्ट्रक्टर के हमने जो है ये वेरिएबल्स को हम इनिशियलाइज करवा रहे हैं। कहाँ से इनिशियलाइज करवा रहे हैं? इसी फाइल के थ्रू जो मैंने अभी आपको दिखाई थी कॉन्फ़िग फाइल के अंदर, ठीक है। तो आप यहाँ से जैसे config dot config dot target dialect, default dialect, ये सारे डिफरेंट वेरिएबल्स हैं जिनकी values dot E N V file में डिफाइंड है और उनको हमने अपनी इस क्लास के अंदर नए वेरिएबल बना के उनकी वैल्यू यहाँ पे असाइन करवा ली, ठीक है। आप ऐसे समझ लीजिए, ये मेरा कंस्ट्रक्टर था, ये मेरा अभी कंस्ट्रक्टर को अगर मैं बंद करता हूँ, उसके बाद मेरा नेक्स्ट मेथड है initialize L L M. So basically मैं क्या कर रहा हूँ कि लार्ज लैंग्वेज मॉडल जो कि मेरा यहाँ पे प्लेस्ड है SQL कोडर जो कि इसको हमें इनिशियलाइज करना है। इसको इनिशियलाइज करने के लिए हमें LLaMA सीपीपी एक जो आपकी डिपेंडेंसी होती है जिसके थ्रू आप जो है क्वांटाइज्ड मॉडल को अपने लोकल हार्डवेयर पे रन कर सकते हैं, ठीक है। एक्चुअल में तो जो ये आपके जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल है ये सारे जीपीयू के लिए डिजाइंड होते हैं, लेकिन आ, उनको अगर आपको अपने लोकल मशीन के ऊपर यानी कि अपने जिस स्मॉल मशीन यानी कि जिनकी रैम कम है, बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे जीपीयू नहीं है या सीपीयू ओनली है, तो वहाँ पे अगर आपको उन मॉडल्स को यूज़ करना है तो आपको जीजीएफ यानी कि क्वांटाइज्ड वर्जन चाहिए। दूसरी चीज़, उस क्वांटाइज्ड वर्जन को भी इनिशियलाइज करना है तो आपको एक डिपेंडेंसी या एक लाइब्रेरी होती है LLaMA सीपीपी, उसके थ्रू आप जो है इनको इनिशियलाइज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने उसको इनिशियलाइज करवाया है, ठीक है। ये मेरा मॉडल इनिशियलाइज हो गया। मॉडल इनिशियलाइज करने के बाद ये मेथड है मेरा प्रॉम्प्ट जनरेट करने का। अगर आपको पता हो तो कुछ टाइम पहले ये और आज भी प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब भी हम generative ai के किसी प्रोजेक्ट या टास्क के ऊपर काम कर रहे होते हैं। सो प्रॉम्प्ट इज बेसिकली आपको प्रॉम्प्ट एक ऐसी चीज़ होती है कि आपको इंटेलिजेंटली उसको ड्राफ्ट करना है कि, आ, कि आप उसमें रेलेवेंट इंफॉर्मेशन ही रखें और रेलेवेंट इंफॉर्मेशन ही आप अपने लार्ज लैंग्वेज मॉडल को दें और वो अकॉर्डिंगली फिर प्रोसेस कर पाए, ठीक है। तो जनरेट प्रॉम्प्ट के लिए यहाँ पे चैट प्रॉम्प्ट टेम्पलेट एक यहाँ पे ऊपर आपको मैं अगर आप क्लास होती है वो जो कि ये जो है langchain के अंदर होती है, langchain डॉट कोर प्रॉम्प्ट्स, ये चैट प्रॉम्प्ट टेम्पलेट एक क्लास होती है। इसको मैंने इसके थ्रू फ्रॉम मैसेजेस, ये मैंने एग्जाम्पल प्रॉम्प्ट का बेसिकली एक टेम्पलेट को इनिशियलाइज करवाया। उसके बाद फ्यू शॉर्ट प्रॉम्प्ट टेम्पलेट, ये बेसिकली क्या होता है कि ये भी एक दूसरी क्लास होती है, इसको हमने इनिशियलाइज करवाया। इसमें क्या करते हैं हम कि हम कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं मॉडल को एक्स्ट्रा अवेयर करने के लिए जब हम क्वेश्चन पूछते हैं। सो, जैसे मैं यहाँ पे आ, हमारे ये एग्जांपल्स इस फाइल में एग्जांपल्स डॉट जेसन फाइल में। सो बेसिकली मैं यहाँ पे एक एग्जांपल बता देता हूँ कि एग्जांपल एज इन कि हम इनपुट क्या दे रहे हैं और क्वेरी मतलब आउटपुट क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो हम मॉडल को कुछ एग्जांपल्स देते हैं कि भाई ये हमने क्वेश्चन पूछा तो इसके रिस्पेक्ट की ये क्वेरी जनरेट होती है। तो आपको भी ऐसे ही गिवन क्वेश्चन के लिए क्वेरी जनरेट करनी है, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पे ये फ्यू शॉर्ट प्रॉम्प्ट को इनिशियलाइज करवाया, उसको आ, वो किया है और फिर हमने फॉर्मेट करके फाइनल प्रॉम्प्ट हमने फिर बना लिया। फाइनल प्रॉम्प्ट में हमने क्या क्या दिया है, ये आ, एक स्ट्रिंग दी है सिस्टम के साथ कि भाई सिस्टम ने ये मतलब सिस्टम एज इन की हम system we are treating model as system and normal user as human, ठीक है। तो सिस्टम की ये डिटेल्स और फ्यू शॉर्ट प्रॉम्प्ट की ये वाली डिटेल्स और इन सबको हमने रैप कर दिया इस फाइनल प्रॉम्प्ट के अंदर, ठीक है। फाइनल प्रॉम्प्ट को फिर हम जो है इस फाइनल प्रॉम्प्ट को हम अपने लार्ज Language Model को देंगे। कैसे देंगे वो अभी आगे आएगा। उसके बाद हमारा एक और नेक्स्ट मेथड है जनरेट SQL क्वेरी। ये यहाँ से क्वेश्चन लेता है, बेसिकली क्वेश्चन लेगा और क्वेश्चन के बेस पे क्वेरी जनरेट करके देगा। तो हम यहाँ पे कैसे जनरेट कर रहे हैं, जैसे जो ये ऊपर वाला मेथड था जनरेट प्रॉम्प्ट, हम उसको यहाँ पे यूज कर रहे हैं, फाइनल प्रॉम्प्ट बना रहे हैं। और क्रिएट SQL क्वेरी चेन, ये हमारा langchain में एक और आपका जो क्रिएट SQL क्वेरी चेन ये, ये जो है उसको हमने इंपोर्ट किया है from langchains dot langchain dot chains import create SQL query chain. तो क्रिएट SQL क्वेरी चेन को हमने यहाँ पे इनिशियलाइज करवाया और इसके अंदर बेसिकली आपकी क्या जाता है, आपका लार्ज Language Model LM का LLM का ऑब्जेक्ट जाता है, डेटाबेस का ऑब्जेक्ट जाता है जिस डेटाबेस से आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं, और फाइनल प्रॉम्प्ट, मतलब फाइनल प्रॉम्प्ट में क्या क्या होता है, आपके कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं, आपका क्वेश्चन होता है और आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो वो डिटेल्स होती हैं, ठीक है। फिर यहाँ से क्वेरी जनरेशन चेन का बेसिकली हमें क्वेरी जनरेशन चेन के एक वेरिएबल में असाइन करवा लिया इसको और फिर हमने इन्वोक कर दिया विद द गिवन क्वेश्चन। और फिर हम क्या कर रहे हैं, ये जो हमें फिर एक क्वेरी जनरेट करके देगा। क्वेरी जनरेट करने के बाद हम हम क्या कर रहे हैं, अब जो ये हम मॉडल यूज कर रहे हैं SQL कोडर वाला, ये मॉडल बेसिकली फाइन ट्यून्ड है SQL क्वेरी जनरेट करने के लिए, लेकिन SQL भी डिफरेंट बहुत सारे डेटाबेस है, जैसे पोस्टग्रेस एक SQL डेटाबेस है, ऐसे ही माई SQL भी एक SQL डेटाबेस है, लेकिन इन दोनों के सिंटेक्स में थोड़ा सा डिफरेंट होता है। सो, हमारा जो ये मॉडल है, ये वाला मॉडल जो हम यूज कर रहे हैं SQL कोडर, ये मॉडल जो है बेसिकली पोस्टग्रेस स्पेसिफिक के सिंटेक्स स्पेसिफिक क्वेरी जनरेट करके देता है। तो लेकिन हम अपने केस में क्या कर रहे हैं, हम my SQL specific database use कर रहे हैं। तो ये एक लाइब्रेरी होती है SQL ग्लोट करके, जिसमें हम बेसिकली हम क्या कर सकते हैं कि एक डायलेक्ट से, डायलेक्ट आप ऐसे समझ लिए, मतलब SQL डेटाबेस का एक डायलेक्ट मतलब कि एक फ्लेवर से दूसरे फ्लेवर में, मतलब कि हम पोस्टग्रेस से माई SQL क्वेरी में हम उसको बेसिकली सिंटेक्टिकली कन्वर्ट कर सकते हैं। सो बेसिकली होता क्या है कि यहाँ पे हम जो मॉडल हमें क्वेरी जनरेट करके देगा, एज ए सेफ्टी प्रोसीजर हम क्या कर रहे हैं, उस क्वेरी को इस SQL ग्लोट के through my SQL query specific बना रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कि ये already my SQL specific query हो, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे पास करेंगे। अगर वो माई SQL स्पेसिफिक होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और अगर पोस्टग्रेस स्पेसिफिक होगी तो वो हमारे लिए आ, क्या बोलते हैं माई SQL की क्वेरी बना के दे देगा, ठीक है। ये हमारा वो वाला पार्ट है। उसके बाद जो दूसरी चेन है, एक हमने हमारा मेथड है एग्जीक्यूट क्वेरी का। तो जैसे ही हमारी क्वेरी जनरेट होती है, क्वेरी जनरेट होने के बाद जो है यहाँ पे हम क्वेरी का एग्जीक्यूशन रिजल्ट भी देते हैं। सो बेसिकली हम इस क्वेरी को डेटाबेस के अगेंस्ट रन भी करते हैं और उसका क्या रिजल्ट आ रहा है वो इस मेथड के थ्रू हम करते हैं। हम query data SQL database tool करके एक हमारा वो होती है क्लास, उसके अंदर हम डेटाबेस का ऑब्जेक्ट पास कर रहे हैं, फिर इस चेन को इन्वोक कर रहे हैं क्वेरी पास करके, और जो भी एग्जीक्यूशन रिजल्ट आता है हम वो अपनी यूआई पे दिखाते हैं। और ये फिर हमारा एक मेथड होता है करेक्ट SQL क्वेरी। ये जैसे मैंने आपको बताया कि कई बार आपका ऐसा होता है कि आ, आपका मोड, आपका जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल है वो करेक्ट SQL क्वेरी जनरेट नहीं कर पाता कई बार। इस मॉडल में भी मैं आपको बता दूं 85% के आसपास की एक्यूरेसी है, जबकि कई बार ऐसा होता है कि आ, वो मॉडल जो है SQL क्वेरी में जैसे छोटी मोटी गलती कर देगा कि जैसे एक एक्स्ट्रा ब्रैकेट लगा देगा या एक कम ब्रैकेट लगाएगा। सो उस टाइप की अगर कई बार सिंटेक्टिकली क्वेरी अगर रॉन्ग होती है तो हम यहाँ पे इस मेथड के थ्रू फिर से मॉडल को देते हैं कि आपने ये गलत क्वेरी जनरेट करी है, आपको इसको करेक्ट जनरेट कीजिए। सो फिर ये वो वाला मेथड है, ठीक है। हम यहाँ पे क्वेरी को करेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे होंगे ये क्वेरी, और फिर यहाँ पे क्वेरी चेन बनाते हैं और फिर उसको इन्वोक करते हैं। और इस क्वेरी चेन में हम क्या क्या देते हैं, क्वेश्चन देते हैं, क्वेरी देते हैं, और जो रिजल्ट आए वो सब देते हैं, ठीक है। अब फिर हम यहाँ पे मेन मेथड के थ्रू इसको कॉल कर रहे हैं। हम चाहें तो इसको यू मतलब अगर हम सिर्फ इस फाइल को रन करेंगे तो ये डायरेक्ट यहाँ पे कंसोल पे आपके डिटेल्स देगा, लेकिन हम यूआई के थ्रू करना चाह रहे हैं तो हमने यूआई के लिए एक streamlit ऐप बनाई है, जो कि ये उसका कोड यहाँ पे है। ये मोस्टली आपका, आप ऐसे समझ लीजिए कि ये आपका फ्रंट एंड है, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं। ये आपका कस्टम सीएसएस है, मतलब कि स्टाइलिंग वगैरह है, कि ये सब चीज़ें मैं कवर नहीं करूँगा, इसको मैं अभी के लिए बंद कर देता हूँ। सो यहाँ पे आप देखो कि मेन के अंदर सबसे पहले हम कस्टम सीएसएस अप्लाई की हुई है, ये यहाँ पे मार्कडाउन वगैरह की ये सारा स्टाइलिंग का पार्ट है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे SQL query generator class का ऑब्जेक्ट हमने बनाया है, जो कि हमारी ये वाली क्लास जो कि मैंने अभी जस्ट आपको कवर करवाई थी, ये वाली SQL query generator class का हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाते हैं app dot P Y file में। इसका ऑब्जेक्ट बनाने के बाद फिर हम इसको ही यूज़ कर रहे हैं SQL जेन को, और SQL जेन को हम आ, इसके SQL जेन के थ्रू हम इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हम क्वेरी जनरेट करेंगे। यहाँ पे आप जैसे देखोगे कि SQL जेन डॉट फिर ये वाला मेथड यूज करते हैं, और जो यहाँ से यूआई के थ्रू यूजर क्वेश्चन दे रहा है वो क्वेश्चन हम इसको पास करते हैं। और फिर यहाँ पे हाँ बाकी की डिजाइनिंग है, मतलब यूआई का पार्ट है कि हम हिस्ट्री को मेंटेन कर रहे हैं, स्पिनर दिखा रहे हैं, और अगर एरर आ रहा है तो हम क्वेरी को करेक्ट करते हैं, ठीक है। और ये यहाँ पे हम सेशन की हिस्ट्री मेंटेन करते हैं। सो बेसिकली ये मोस्टली ऑन यूआई पार्ट, इसमें बेसिकली आप ऐसे समझ लीजिए मे मेन जो हमारा कोर इंजन है वो हमारा क्वेरी जनरेटर वाली क्लास है, और यहाँ पे तो हम उसको बस कॉल कर रहे हैं और यूआई पे दिखा रहे हैं, मतलब एक थोड़ा गुड लुक एंड फील वाले यूआई के साथ हम दिखा रहे हैं, ठीक है। और ये रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी में सारी डिपेंडेंसीज डिफाइंड है जो हमें बेसिकली इस प्रोजेक्ट को करने के लिए चाहिए, ठीक है। तो हमने सारी चीज़ों के बारे में बात कर लिया है, हमने सारी फाइल्स या प्रोजेक्ट की स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लिया, प्रोजेक्ट की नीड या इंट्रोडक्शन के बारे में हमने बात कर लिया, हमने डेमो के बारे में बात कर लिया है कि आ, हमारा जो है प्रोजेक्ट करता क्या है, और हमने थ्री फोर डिफरेंट लेवल की या कॉम्प्लेक्सिटी लेवल की हमने क्वेरी जनरेट करके देख लिया। एंड ओवरऑल मैं अगर आपको बताऊं तो ये 85% के आसपास की क्वेरीज, 85% की एक्यूरेसी के साथ क्वेरी जनरेट करता है। कुछ कुछ केसेस होते हैं कि जहाँ पे ये थोड़ी सी सिंटेटिकल एरर कर देता है, विच इज़ फाइन, लेकिन अगर आप इसको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाह रहे हैं तो आप जो है इस मॉडल को अकॉर्डिंगली फाइन ट्यून कर सकते हैं अपने डेटाबेस के अकॉर्डिंग, तो इसकी एक्यूरेसी और भी ज़्यादा बेटर हो सकती है। So that's all for this video guys. अगर आप अगेन अगर आपको ये प्रोजेक्ट अपने किसी भी पर्पज़ के लिए आपको अगर चाहिए तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है और जो है पिंड कमेंट में भी। आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं और मैं आपको इस प्रोजेक्ट का source code प्रोवाइड कर सकता हूं और आपको आपकी हेल्प कर सकता हूं कि आपको इसके इसको अपने प्रोजेक्ट अपने मशीन के ऊपर या अपने लैपटॉप के ऊपर इस प्रोजेक्ट का कैसे सेटअप करना है, कैसे रन करना है। So that's all for this video guys. Stay tuned for more such interesting videos and most interesting uh, project on AIML, and thanks for watching. Stay tuned for next video. Bye bye, take care.